Hello children, this is your activity class. और आज हम अपने एक्टिविटी क्लास में कुछ अलग सा एक मैजिक टाइप का करेंगे। इस एक्टिविटी का नाम है blooming फ्लावर। मतलब कुछ पेपर्स है, वो देखिए किस तरह से मैं इसको करती हूँ, आप देखिए। ठीक है, देखिए मेरे पास कुछ ये कलरफुल पेपर्स हैं। इस पेपर पर मैंने फूल बनाकर मैंने इस पेपर को फुल शेप में काटा है। आप अपनी मम्मी से बोलिए कि पेपर में फूल बनाइए और उसको काट दें। अगर आपके पास कलरफुल पेपर नहीं भी है तो कोई बात नहीं, आप सिंपल वाइट पेपर से भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने पेपर को काट लिया है ना फूल बनाकर। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, पेपर को इस तरह से ऐसे ऐसे मोड़ रही हूँ। ठीक है, देखिए इस तरह से मैं मोड़ रही हूँ ना, मोड़ा मैंने, देखिए इस तरह से हो गया ना, इस तरह से हो गया ना। अब देखिए मैं इसको भी इस तरह से फिर से मैं मोड़ रही हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, जो ये फ्लावर्स बने होंगे फ्लावर्स को बस आपको मोड़ना है। ये देखिए इस तरह से मैंने मोड़ लिया ना, इस तरह से देखिए मेरे और भी बाकी फ्लावर्स मुड़े हुए। अब हमें क्या करना है, अब देखिए मेरे पास एक बोल है और इस बोल में क्या है, मैंने पानी भर के रखा है। आपको एक एक करके ये जो फ्लावर है इसमें इसके, इसके अंदर इसको डालना है। ठीक है, आप देखिए धीरे धीरे क्या होगा, देखिए धीरे धीरे ये फ्लावर ब्लूम करने लगेंगे, खिलने लगेंगे। देखिए मैंने एक यहाँ भी छोड़ दिया, हो रहा है ना, धीरे धीरे देखिए मैजिक हो रहा है ना। ये देखिए फ्लावर खिल रहा है ना। मैंने धीरे धीरे ऐसे करके जो मैंने ये फ्लावर्स मोड़ के रखे थे इसको मैंने इसमें छोड़ दिया है। ये देखिए अब देखिए क्या हो रहा है, ये देखिए धीरे धीरे ये फ्लावर क्या कर रहे हैं, ये देखिए, है ना, मैजिक आपको लग रहा है ना। तो इस एक्टिविटी को आप अपने घर में ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, ओके चिल्ड्रन। चलिए ये आपकी एक एक्टिविटी होगी। अब थोड़ी देर बाद देखेंगे ये जो फ्लावर्स है ये पूरा पानी में पूरा खिल जाएंगे। चलिए अब हम लोग एक दूसरी एक्टिविटी करते हैं और इस एक्टिविटी में है ये एक puzzle गेम है। ये देखिए, ये देखिए ये एक puzzle है। इसमें ये एक बॉक्स है, इस बॉक्स में मैंने क्या किया है, कुछ मैंने लेटर्स लिखे हैं और यहाँ पर कुछ मेरे पिक्चर्स बने हुए हैं। तो हमको देखना है इस ये पिक्चर में कौन कौन से कलर होते हैं। अब आप बताइए ये क्या बने हुआ है, apple. And what is the colour of an apple? Apple का कलर क्या होता है, रेड होता है। तो हमें इसमें ढूंढना है कि उसमें रेड कलर कौन सा है। ठीक है, चलिए बताइए कहाँ है रेड। ये देखिए यहाँ का या यही देखिए, ये रेड का कलर आर से शुरू होता है आर ई डी रेड तो जो कलर होगा रेड को हमें उसमें ऐसे सर्किल कर देना है। और जो ये एप्पल है एप्पल में हमें क्या करना है? एप्पल में मुझे रेड कलर से एप्पल को कलर कर देना है। आप इधर देख सकते हैं कि धीरे धीरे मेरे फ्लावर्स जो हैं, वो देखिए धीरे धीरे खिल गया ना। एप्पल को हमें, मैंने एप्पल को किस कलर से कर दिया? रेड कलर से कर दिया, ठीक है? आप देखिए नेक्स्ट क्या बना हुआ है? Leaf and what is the colour of an leaf what is the colour of an leaf green अब देखिए इसमें ग्रीन कलर कौन से है? ग्रीन का कलर जी से स्टार्ट होता है, ये देखिए। G R double E N green G से लेकर एन तक आपको ग्रीन कलर से ऐसे सर्कल करना है। ठीक है? अब ग्रीन कलर लीफ है तो लीफ को हमें ग्रीन कलर से कलर कर देना है। ठीक है? द नेक्स्ट इज़ अब देखिए क्या बना हुआ है? ये क्या बना हुआ है? Mango and what is the colour of an mango yellow very good अब येलो वाई से स्टार्ट होता है तो Y Y E double L O W yellow ये पूरा येलो आप येलो से आपको सर्किल करना है। अभी यहाँ पर जो ये येलो मैंगो है मैंगो को येलो कलर से कर दीजिए। ठीक है? The next is orange orange है एंड ऑरेंज का कलर क्या होता है? ऑरेंज होता है। तो ऑरेंज को हमें ऑरेंज कलर से सर कलर करना है। और ऊपर फिर हमें देखना भी है कि ऑरेंज कलर ऑरेंज की spelling O R A N G E orange colouring करना आप लोग को बहुत पसंद भी है ना? तो ये एक मज़ेदार गेम भी है जिसको आप लोग अपने घर में अलग से अपने अपनी मम्मी से बोलिए पजल बना दे। अभी ऑरेंज ऑरेंज का कलर ऑरेंज ऑरेंज कहाँ लिखा हुआ है? O R A N G E orange ये देखिए लास्ट तक। ठीक है? आप देखिए, ये क्या बना हुआ है? ये क्या बना हुआ है? स्काई और स्काई का कलर क्या होता है? ब्लू हमें स्काई को ब्लू कलर से कलर कर देना है। ठीक है? स्काई को मैंने ब्लू कलर से कलर कर दिया। अब ब्लू कहाँ पर है देखिए? B L U E blue और लास्ट में क्या बचा? फ्लावर। फ्लावर को मैंने पिंक कलर से किया। अब बताइए पिंक ये लिखा हुआ है ना P I N K pink ये पिंक लिखने के बाद फ्लावर को मैंने पिंक कलर से कलर कर दिया।
ओके चिल्ड्रन तो ये आपको समझ में आ गया है ना कि देखिए ये एक पजल गेम है इस एक्टिविटी को और ये blooming फ्लावर वाली एक्टिविटी इन दोनों को आपको अपने घर में करना है। ओके चिल्ड्रन I hope कि you all are enjoyed my video देखिए ये फ्लावर कितने अच्छे से खिल गया ना, ये एक मैजिक टाइप का लग रहा है ना। अब इस एक्टिविटी को आप अपने घर में कीजिए और इंजॉय करिए, ठीक है? और ये इस पजल गेम को भी आप अपने घर में ज़रूर कीजिए, ठीक है? Okay thank you class have a good day.